हाँ जी, कैसे हो सारे? आज करते हैं अपने mathematics की क्लास चैप्टर नंबर बी। तो चलिए शुरू करें। हाँ जी, तो पहला क्वेश्चन है अर्थमेटिक ऑपरेशन। अगर आपको ये साफ साफ नहीं दिखाई दे रहे हैं क्वेश्चन तो आप अपने वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन को अपनी बुक के अंदर देखते हैं। क्लास के अंदर जाके देखेंगे अर्थमेटिक ऑपरेशन। तो अर्थमेटिक के अंदर क्लास के अंदर गए, अर्थमेटिक और अर्थमेटिक के बाद में यहाँ पे गए B one one three arithmetical operation लिखा हुआ है। तो अर्थमेटिकल ऑपरेशन ही अपना क्वेश्चन है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा B one one three arithmetical operation. तो जैसे ये देखिए अर्थमेटिकल ऑपरेशन, तो इसका आंसर हो जाएगा बी वन वन थ्री। तो सेकंड क्वेश्चन है numerical solution of cubic equation. तो इसको अपनी बुक के अंदर देखेंगे, ढूंढेंगे कहाँ पे है ये, तो उठाते हैं अपने बुक। तो मेन क्लास बी थ्री के अंदर जाके इसको ढूंढेंगे। आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। जब आपके आप इस किताब को देखोगे, बार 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 ढूंढोगे तो आपको मिलना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले अपने बी बी थ्री थ्री पे गए, ये डिफरेंशियल एंड इंटीग्रल इक्वेशन है। तो इसका फॉर्मूला देखो बी थ्री थ्री फिर P comma P two P three comma energy. तो सबसे पहले क्वेश्चन देखो क्या है, numerical solution of cubic equation. तो अपने सबसे पहले क्यूबिक इक्वेशन ढूंढेंगे इसके अंदर। सबसे पहले अपने इक्वेशन के अंदर गए, डिफरेंशियल एंड इंटीग्रल इक्वेशन है, तो इक्वेशन के अंदर क्यूबिक इक्वेशन को ढूंढेंगे। तो क्यूबिक ढूंढने के लिए अपने पहले फॉर्मूला देखिए इसका, पी बी थ्री थ्री, इसका फॉर्मूला है बी थ्री थ्री फिर P comma P two comma P three comma energy. तो पी के अंदर अपने पहले ढूंढते हैं क्यूबिक, तो पी के अंदर यहाँ पे क्यूबिक नहीं है। फिर अपने पी टू के अंदर ढूंढते हैं, पी टू के अंदर ये रहा क्यूबिक, तो ये क्यूबिक इक्वेशन है, ठीक है। तो अपने फॉर्मूले के हिसाब से पहले लिख देंगे, यानी कि ये B three three, B three three उसके बाद में कोमा थ्री ये लिखेंगे, B B three three, B three three comma three. तो ये थ्री जो है वो क्यूबिक इक्वेशन का आ गया, ठीक है। उसके बाद में न्यूमेरिकल सॉल्यूशन ढूंढेंगे। अब ये न्यूमेरिकल सॉल्यूशन एनर्जी पार्ट के अंदर मिलेगा अपने को, तो इसकी एनर्जी पार्ट के अंदर गए, ये रिफोसाई ई लिखा हुआ है, ये एनर्जी पार्ट है। एनर्जी पार्ट के अंदर न्यूमेरिकल सॉल्यूशन ढूंढना है तो पहले नंबर पे ही न्यूमेरिकल सॉल्यूशन मिल जाएगा अपने को। बाद में एनर्जी से पहले सिंबल कोलन का आता है तो कोलन लगा के वन लगा देंगे, तो कोलन लगा के वन, ये इसका आंसर हो गया। तो उसके बाद थर्ड नंबर क्वेश्चन है analytic representation of single variable. तो इसको पहले ढूंढेंगे जाके अपनी क्लास के अंदर। तो मेन क्लास के अंदर जब अपने देखते हैं तो बी बी थ्री है वो एनालिसिस एनालिसिस के अंदर ही आगे जाके एनालिटिक मिलेगा अपने, तो बी थ्री के अंदर ही आगे सर्च करेंगे अपने। ये जो तो जो बी थ्री है ना वो एनालिसिस है, तो ये एनालिटिक्स से संबंधित ही है एनालिसिस। तो बी थ्री के अंदर ही आगे सर्च करेंगे तो अपने को इसका आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ से ये देखिए बी थ्री स्टार्ट होता है, बी थ्री के बाद में देखेंगे क्वेश्चन है एनालिटिक रिप्रेजेंटेशन, तो एनालिटिक ढूंढेंगे इसके बाद में। आगे एनालिटिकल रिप्रेजेंटेशन को ढूंढेंगे। तो जब आगे सर्च धीरे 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 सर्च करेंगे आगे जाके मेन क्लास से बाद में, तो अपने को नीचे चले जाएंगे, नीचे और ढूंढते जाएंगे ढूंढते जाएंगे। तो यहाँ पे ये देखिए एनालिटिक रिप्रेजेंटेशन मिल गया। ये किसके अंदर है, बी थ्री सेवन के अंदर है, बी थ्री सेवन। तो मेन क्लास के अंदर जाके डिवीजन इसका बी थ्री सेवन होएगा। तो सबसे पहले बी थ्री सेवन लिख लेंगे, बी थ्री सेवन लिख लेंगे। तो सबसे पहले बी थ्री सेवन लिख लेंगे, उसके बाद में आगे देखेंगे एनालिटिकल रिप्रेजेंटेशन का क्या है। तो जो एनालिटिकल रिप्रेजेंटेशन है वो अपने को यहाँ पे मिलता है जाके, ये देखिए एनालिटिकल रिप्रेजेंटेशन। लेकिन ये क्या है, ये यानी कि फोसाई पी नहीं है, ये क्या है, एनर्जी है, फोसाई ई एनर्जी है। तो एनर्जी से पहले सिंबल किसका आएगा, एनर्जी से पहले सिंबल कोलन का आता है, तो इसका नंबर हो जाएगा कोलन टू, ये सारे का यहाँ से लेके यहाँ तक इस सारे का नंबर हो जाएगा कोलन टू। लेकिन अपने को सबसे पहले पी लिखना होता है इसके बाद, क्योंकि फॉर्मूला देखिए आप, फॉर्मूले के अंदर क्या लिखा हुआ है, बी थ्री सेवन पी, फिर कोलन ई है, तो पी भी ढूंढेंगे। पी के लिए अपने क्वेश्चन के अंदर क्या लिखा हुआ है, सिंगल वेरिएबल, तो सिंगल वेरिएबल ढूंढेंगे अब अपने। तो पी के अंदर जाते हैं, जब पहले ही पहले नंबर पे ही पड़ा है सिंगल वेरिएबल, तो ये किसकी, किसका मान हुआ, ये वन हुआ, यानी कि सिंगल वेरिएबल का क्या मान हुआ, वन हुआ। तो जो पी है उसका, उसकी वैल्यू वन हुई। तो उसके बाद में यहाँ पे साथ में वन लगा देंगे और उसके बाद में कोलन लगा के टू लगा देंगे, यानी दोबारा लिख के बताता हूँ मैं आपको, बी थ्री सेवन के साथ ही वन फिर टू, ये इसका आंसर हो गया। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन है मैथमेटिकल कैलकुलेशन। तो कैनोनिकल डिवीजन है उसके अंदर जाके देखते हैं सबसे पहले, यानी कि अपने को नाम मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। तो यहाँ पे जब नीचे देखते हैं अपने, तो ये अपने अदर मेथड्स लिखा हुआ है, इसके अंदर जाके देखेंगे, हो सकता है अपने को मिल जाए मैथमेटिकल ऑपरेशन। तो बी फोर के अंदर जाके देखते हैं, बी फोर अदर मेथड लिखा हुआ है। तो ये देखिए बी फोर अदर कैलकुलस लिखा हुआ है। तो इसके अंदर जब आगे जाके ढूंढते हैं अपने नीचे नीचे धीरे धीरे जाते हैं तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन लिखा हुआ है। तो ये वी फोर नाइन वन इसका आंसर होगा मैथमेटिकल कैलकुलेशन का। तो अपना क्वेश्चन इतना ही था मैथमेटिकल कैलकुलेशन, तो वी फोर नाइन वन इसका आंसर होगा। तो यहाँ पे नोट कर देंगे वी फोर नाइन वन।
अगला क्वेश्चन है ट्रिग्नोमेट्री। तो सबसे पहले कैनोनिकल डिवीजन के अंदर ढूंढते हैं जाके। चैप्टर नंबर बी चल रहा है mathmatics, तो इसके अंदर कैनोनिकल डिवाइस के अंदर जाके ढूंढते हैं ट्रिग्नोमेट्री कहाँ पे है। तो सीधा सीधा ये बी फाइव पे ट्रिग्नोमेट्री लिखा हुआ है, तो आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि अपने को सीधा बी फाइव यहाँ पे मिल गया ट्रिग्नोमेट्री, तो यहाँ से बी फाइव लिख देंगे अपने। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन है practical geometry of two dimension. तो प्रैक्टिकल जियोमेट्री यानी जियोमेट्री कैनोनिकल डिवाइस है, तो जियोमेट्री की क्लास जियोमेट्री के डिवीजन के अंदर जाके देखेंगे आगे। तो यहाँ पे ढूंढते हैं पहले जियोमेट्री, ये बी सिक्स पे mathmatics की क्लास बी चैप्टर, और उसके बाद में जियोमेट्री बी सिक्स पे है जियोमेट्री, तो जियोमेट्री निकालते हैं अपने बी सिक्स। तो ये बी सिक्स मिल गया अपने को। बी सिक्स के अंदर जाके पी लिखना है, उसके बाद में कॉलन ई है। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं अपना क्या है। तो क्वेश्चन है अपना practical geometry of two dimension. तो इसके अंदर टू डायमेंशन पहले फोसाई पी होगा, तो टू डायमेंशन देखते हैं कहाँ पे है इसके अंदर। तो फोसाई पी के अंदर लाइन है, इसको तो सॉलिड भी बोलते हैं या वन डायमेंशन भी बोलते हैं, और जो प्लेन है उसको टू डायमेंशन बोलते हैं। तो ये आप करनी है तो पेंसिल से नोट भी कर सकते हैं आप। तो ये प्लेन है जो टू डायमेंशन ही है। तो सबसे पहले बी सिक्स लगाएंगे, उसके बाद पी की वैल्यू टू है तो टू लगाएंगे। बी सिक्स टू यानी कि टू डायमेंशन जो है इसको टू से डिनोट करेंगे, और ये फोसाई पी है इसलिए इसके साथ कोई साइन नहीं आया। उसके बाद में प्रैक्टिकल ढूंढेंगे जियोमेट्री के अंदर जा। तो पी की वैल्यू तो अपने को मिल चुकी है, उसके बाद में अपने एनर्जी की वैल्यू ढूंढेंगे। तो ये फोसाई ई है, इसके अंदर ढूंढेंगे प्रैक्टिकल। तो यहाँ पे जब नीचे जाते हैं तो ये चार नंबर पे देखिए, चार नंबर पे लिखा हुआ है प्रैक्टिकल। तो ये क्या है, ये एनर्जी कोलन का आता है, तो कोलन लगा के और फोर लगा देंगे प्रैक्टिकल। तो कोलन लगाया, उसके बाद में फोर लगाया। इसकी जो प्रैक्टिकल है, जो जियोमेट्री का प्रैक्टिकल है, उसकी वैल्यू जो है कोलन चार है। तो इसका ये आंसर हो हो जाएगा। अब एक एग्जांपल ऐसा लेते हैं कि मान लो मेरे को तो अब नॉलेज है तो मैं आपको बार बार वहाँ से दिखा के बता रहा हूँ। अगर आपको पहली बार कर रहे हैं तो आपको अगर नहीं समझ आ रहा है तो आप जैसे जो क्वेश्चन है सेवन नंबर क्वेश्चन है वाइब्रेशन ऑफ रिगार्ड बॉडी, अब ये रिगार्ड बॉडी लिखा हुआ है, ऐसे आप मेन जो वर्ड होते हैं उसको पकड़िए और आप उसको ना डिक्शनरी के अंदर ढूंढिए। जो आपकी कोलन cc है, ये बुक है जो cc की, उसके पीछे जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको डिक्शनरी दी हुई है। जो डिक्शनरी है वो two point one two six से शुरू हो रही है। तो ये सारी डिक्शनरी है। जो वर्ड आपको आगे क्लास के अंदर है, कौन से चैप्टर में नहीं समझ आ रहा तो आप उसको वहाँ यहाँ पे आके ढूंढ सकते हैं। तो अपने यहाँ जो क्वेश्चन है वो रिगार्ड बॉडी है, तो आर पे जाके अपने ढूंढेंगे रिगार्ड बॉडी।
तो जब मैं सर्च करता हूँ धीरे धीरे ऊपर नीचे करके आर आई पे जाता हूँ तो ये देखिए R I G I D regard B O D Y regard body लिखा हुआ तो ये कहाँ पे है, बी सेवन के अंदर, यानी कि ये जो पर्सनैलिटी है पी पी है, ठीक है, फोसाई पी है, और ये बी सेवन यानी कि जो बी चैप्टर है उसके सेवन नंबर कैनोनिकल डिवाइस के अंदर है। तो बी सेवन निकालेंगे अपने, उसके बाद में ढूंढ लेंगे वो कहाँ पे लिखा हुआ है। तो बी चैप्टर निकाला, बी सेवन निकाला, ये देखिए बी सेवन मैकेनिक्स है, तो बी सेवन मैकेनिक्स है, इसके आगे जाके ढूंढेंगे। तो ये गए अपने बी सेवन के अंदर। तो अपना क्वेश्चन क्या है पहले देखिए, वाइब्रेशन ऑफ रिगार्ड बॉडी लिखा हुआ है, तो रिगार्ड बॉडी ढूंढते हैं। तो ये देखिए बी वन थ्री पे रिगार्ड बॉडी लिखा हुआ है, तो ये क्या है, फोसाई पी है। तो फॉर्मूले के अनुसार देखिए बी सेवन पी फिर कोलन ई लिखा हुआ है, तो बी सेवन के बाद सीधा पी, कोई नहीं आएगा साथ में। तो बी सेवन पी, पी की वैल्यू वन थ्री हुई, तो बी सेवन और वन थ्री इसके साथ ऐड हो जाएगा, और बी सेवन वन थ्री जो इसकी वैल्यू है रिगार्ड बॉडी की वो वन थ्री है, और ये क्या है, पी है पर्सनैलिटी। उसके बाद में वाइब्रेशन ढूंढेंगे, तो वाइब्रेशन अब पी तो मिल गया, पी के बाद में फॉर्मूले में क्या लिखा हुआ है, ई लिखा था, हो जाए तो जाहिर सी बात है इसकी ये क्या होगी, एनर्जी होगी, क्योंकि पी तो अपने को मिल चुका है, उसके बाद में फॉर्मूले के अंदर ई लिखा हुआ है। तो उसके बाद में एनर्जी के अंदर जाके ढूंढते हैं, जब आप नीचे नीचे ढूंढोगे तो पाँच नंबर पे वाइब्रेशन मिलेगा आपको। आपके आपके पास बुक भी होनी चाहिए ये, अगर ज़्यादा समझना चाहते हो आप तो। तो उसके बाद में ये देखिए ई के अंदर ही जाके जब नीचे नीचे जाते हैं तो यहाँ पाँच नंबर पे वाइब्रेशन लिखा हुआ है, तो इस पाँच नंबर को उसके साथ में उतार दोगे और ई लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि ये क्वेश्चन देखिए जहाँ पे कोलन का निशान लगा हुआ है, तो पहले कोलन का निशान लगाओगे उसके बाद में पाँच लिखोगे। तो पहले कोलन का निशान फिर फाइव, यानी कि जो ये वाइब्रेशन है ये कोलन पाँच इसकी वैल्यू हुई, तो ये अपना आंसर हो गया। एट्थ नंबर क्वेश्चन है पॉइजन ऑफ स्टार। अब स्टार लिखा हुआ है, स्टार यानी कि ये एस्ट्रो विज्ञान होता है। अब ये स्टार लिखा हुआ है, स्टार का मतलब एस्ट्रोनॉमी की क्लास हो जाएगी, क्योंकि स्टार खगोल विज्ञान से संबंधित है। तो एस्ट्रोनॉमी की क्लास इसके अंदर जब अपने मेन देखते हैं तो अपने को नीचे नीचे बी नाइन पे एस्ट्रोनॉमी की क्लास मिलती है। तो एस्ट्रोनॉमी की क्लास के अंदर जाएंगे बी नाइन, ये बी नाइन पे गए तो बी नाइन का फॉर्मूला क्या है, बी नाइन फिर पी और कोलन ई टू पी। तो ई के अंदर, तो पी के अंदर ढूंढेंगे पहले अपने फोसाई पी, यानी कि पी की वैल्यू आ जाएगी। तो पी की वैल्यू क्या है अपनी, पी की वैल्यू सिक्स है, सिक्स लगा देंगे, बी नाइन और सिक्स, सिक्स किसकी वैल्यू होगी, स्टार की वैल्यू होगी। उसके बाद में क्या लिखा हुआ, पॉइजन, तो पॉइजन ढूंढेंगे अब अपने, तो पॉइजन ढूंढेंगे वो अपने को जाहिर सी बात है फोसाई ई के अंदर ही मिलेगा।
तो धीरे धीरे जब अपने नीचे सर्च करते जाएंगे तो उसके बाद में अपने को जाके जो पॉइजन की वैल्यू है वो सिक्स वन मिली। तो ये क्या है, एक प्रकार की एनर्जी है। तो एनर्जी से ढूंढ रहे थे ना इसको, तो एनर्जी से पहले सिंबल किसका आता है, कोलन का आता है। तो कोलन लगा के सिक्स वन लगा देंगे। तो यहाँ तक बी नाइन सिक्स तक तो अपनों ने लिख लिया था, उसके बाद कोलन लगा के सिक्स वन लगा देंगे। तो इसको दोबारा लिख देता हूँ मैं, B nine six colon six one, इसका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है nine number, density of Jupiter. तो जुपिटर भी एस्ट्रोनॉमी से ही क्लास से होएगा, यानी एस्ट्रोनॉमी ही कैनोनिकल डिवाइस से होगा। तो इसी के अंदर जाके जुपिटर को ढूंढ लेंगे। तो बी नाइन के बाद कोल पी है, तो पी के तो ये देखिए बी नाइन है, उसके बाद पर्सनैलिटी पी है। तो बी नाइन के बाद अपने आगे जाके जुपिटर ढूंढते हैं। तो जुपिटर अपने को फोर फाइव पे मिला जुपिटर, देखिए, ठीक है। और ये क्या है, ये पर्सनैलिटी है, तो पर्सनैलिटी से पहले कोई निशान नहीं आता, तो सीधा फोर फाइव बी नाइन लगाएंगे, उसके बाद क्या लगाएंगे, सीधा फोर फाइव, क्योंकि ये फोसाई पी है। तो इसकी वैल्यू क्या हुई, जुपिटर की वैल्यू फोर फाइव हुई। और ये क्या है, पर्सनैलिटी है, पी है। तो सबसे पहले अपने क्या लगाते होते हैं, सबसे पहले मेन क्लास, मेन क्लास लगी अपनी बी, उसके बाद नाइन, क्योंकि बी नाइन एस्ट्रोनॉमी की क्लास है। उसके बाद में सीधा पी की वैल्यू लगा दी जुपिटर फोर फाइव, ठीक है, क्योंकि अपना फॉर्मूला देखिए आप, फॉर्मूला बी नाइन, उसके बाद सीधा पी है, कोई सिंबल नहीं है, तो यही मैंने किया है बी नाइन फोर फाइव, ठीक है। उसके बाद में अपनी डेंसिटी ढूंढेंगे कहाँ पे लिखा हुआ है। तो डेंसिटी अब अपने को पी की, उसके बाद में किसकी ई की वैल्यू चाहिए, तो ई की वैल्यू अपने ढूंढेंगे जाके ई के फोसाई ई के अंदर। तो फोसाई ई के अंदर अपने को जो डेंसिटी ढूंढते हैं, तो डेंसिटी जाके अपने को यहाँ पे मिलती है, ये देखिए, ये देखिए डेंसिटी सिक्स टू थ्री पे डेंसिटी जाके मिलती है, ये डेंसिटी लिखा हुआ है। तो ये क्या है, ये एनर्जी है, ठीक है। आप जब ढूंढोगे धीरे धीरे अपने चैप्टर के अंदर तो आपको मिल जाएगी। तो आप जब ढूंढोगे धीरे धीरे आपको अपने चैप्टर के अंदर डेंसिटी मिल जाएगी। तो सिक्स टू थ्री इसकी वैल्यू हुई, ये कोलन लगेगा इससे पहले क्योंकि ये फोसाई ई एनर्जी है, तो यहाँ पे इसके आगे लगा देंगे कोलन सिक्स टू थ्री, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन अपना आर्टिफिशियल सैटेलाइट। तो एस्ट्रोनॉमी की क्लास ही होगा क्योंकि सैटेलाइट है ये एक तरह का।
ठीक है। तो अपने जब क्लास के अंदर ढूंढते हैं बी नाइन के अंदर जाके, बी नाइन एस्ट्रोनॉमी की क्लास है, तो इसके बाद जब इसको ढूंढते हैं नीचे जाके, तो धीरे धीरे जब ढूंढते हैं तो ये भी देखिए सेवन एट पे लिखा हुआ है सैटेलाइट, सैटेलाइट, ठीक है। और उसके बाद लिखा हुआ है सेवन एट नाइन फोर पे लिखा हुआ है आर्टिफिशियल। तो यानी कि एक तो कोलन का रूल होता है, आप दोबारा किसी चीज़ को, यानी अब सैटेलाइट ऊपर है और आर्टिफिशियल नीचे है, तो अब नीचे वाले को लोगे क्योंकि उसी के अंदर सेवन एट भी तो आ गया ना, सेवन एट उसके बाद नाइन फोर, तो इसकी यानी कि जो इसका आंसर होगा सेवन एट नाइन फोर। और मेन क्लास तो अपनी बी नाइन है, बी नाइन और उसके बाद सीधा सेवन एट नाइन फोर, क्योंकि ये पी है, ठीक है, पी से पहले कोई सिंबल नहीं है, और अगर ई होता तो कोलन लग जाता, तो सीधा क्या होगा B nine seven eight nine four, तो B nine seven eight nine four इसका आंसर हो जाएगा। हाँ जी, तो अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और आगे ऐसे रेगुलर क्लासें आपको मिलती रहेंगी। Thank you.